अब इसकी स्टोरी कहां से जाती ही मैं आपको पताता हूँ जब नुगल एंपरर औरंग जेब था और आप जाते हैं औरंग जेब ने काफी मंदिर तोड़े थे पूरे इंडिया में और जिर्जिया लगाया था क्या कहने किया औरंग जेब एक ऐसा आर्मी था जिसने अपने जहां जहां मंदिर उसको तोड़ के आप मजजिद वहां पर बनाओ अब तीन चार बड़े प्रॉमिनेंट जगाय थी हिंडूइजम में एक था सुमना सुमना थे गुजरात में ठीक है जी एक तो वह सुमना को खैर आगर आपको या दो तो महामद गजनी ने भी सत्रा बा वहाम है तो उनों ने इसके बारे में बताया था कि यह इन्हों ने मतलब यह जो अमले वह अमले करता था कहते कि घजनवी साब अगर यह इतना काबल आदमी था तो पिर इसको सत्रा दफार हमला करने कि क्या जरूती एक ही दफार में यह वह उसको कंकर्ट कर दे ता मुझे चोड़ दे तो पैसे चाहिए एक करोड सोने की अश्रफिया ले जा तो उसने बोला बोला नहीं मैं अश्रफिया नहीं लूँगा क्योंकि मेरा जो मानना अगर खुदा मुझे कयामत के दिन बोने का तू बुद परोज था या बुद परस था तो मैं जवाब दूँगा कि मैं बुद शिकन था बुद परोस नहीं था तो इसने भाई मैं यह तो लूँगा भी और मैं पैसे भी लूँगा चले हो गई हिस्ट्री दूसरा यह वो हो गया सोमना यह है गुजरात में और आपको याद होगा जब पहली बार अटल वहरी वाजपाई जी अफगानिस्ता गए थे तो उन्हें बोला था मुझे गजनी जाना है तो लोगो ने बौला गजनी में तो कुछ भी नहीं वहां वहां तो बूदो की okay भाई भी ऐसकी हालत आपको यह बायूद Ség Lake की आ और आ अब आते हैं जी अब दूसरा मंदर था जो जो औरंजेव ने यह तो एक यह था और मत्रा इसका फर्मान औरंजेव ने जारी किया था बाबरी मजजिद जो थी जिसको मंदर को थोड़के मनाया गया था अयोद्यम उतु पकाई है अब यह दो चार चीजे फकरवाई इसलिए कि गई थी कि आपको आप जानते हैं उन जुनों कन्वर्जन बहुत हुआ बहुत कन्वर्ट किये गए हिंदू इन फैक्ट जो अभी भी हमारे आसपास के मुसल्मान नाइंटी नाइन परसंट आप नवा कन्वर्टेट हिंदूस तो किया गया अब औरंजेव ने आते हैं कि तो राम मंदर वाला इशू अलग है वो तो आपको पता ही है वो एक सुपैंतिस साल कोट में चला हो कहानी चलती रही है अब यह जो काशी और मत्रा है तो यह स्पेशल औरंजेव के आर्डर पे तोड़ा किया किया कि कि मैं दोनों जगा गया हूं और हर इंदुस्तानी सब्सक्राइब जा सकता है तो अगर आप काशी विश्वनात मंदर के अंदर जाते हैं तो ऐसे मंदर है मंदर से करीब पांच फुट दूर पांच मीटर हाड़ी एक दीवार लगी है दीवार के उस साइड मॉस्क है पहले यह सारा मंदर था और अगर आप आज भी इंटरन सब्सक्राइब तो यह उसने स्टाइल मत्रा में भी कि अगर आप दोनों जगा जाओगे तो रामंदर के किसमें तो और जो पर दिखती आपो से या को भी दिखतत है अभी जो आपने सुनों का का शी विश्वनात का कॉरिड़ बढ़ाया गया मोजी इनागर तो उससे क्या किया माली जी यह कॉलिड़ और इसके आसपास इसको ऐसे चोड़ा किया गया और गंगा जी तक लाया गया जो ग्यानवापी मॉस्क है वो अभी एज़िट इसको टच नहीं किया तो जो चोड़ा कि वो जो मॉस्क है क्योंकि जब बाद में रिनोवेशन हो महारानी उनकर न पर इसको टोड़ा गया तो इसलिए उनकी डिरेक्शन अब भी वैसी है तो अब यह जो चीज है उन्होंने बोला अब उसके बहार के दीवारों पे हिंदू देवी देवताव के वो स्कुल्प्चर स्वास्तिक अमालिये बने और उसकी बेस्मेंट बंद है बेस्मेंट में कि बीकाफि कुछ सामान ढाला गया तो अब लोगों ने बोला भाई हमें इसके बाहर जाके बाहर की दीवार पर एट इस हफते में दो बार पूज़ा करने की हमें अदर नहीं जाएंगे बाहर बाहर जो बना है वहां पूज़ा करने की इजाज़ती यह पाँछ लेडिज् वीडियोग्राफिक करके अंदर भार सब देखना पड़ेगा कहा नहीं के बाहर से दिखतो रहा है कहीं यह बाहर भार ही तो नहीं अंदर ऐसा नहीं है तो उन्होंने फिर बोला कि ठीक हम आप डाल दीजाए अगर आप भी आज फोटो डालेंगे तो यहां भी हमें देख जा जाएंगे और अब इसकी वीडियोग्राफिक करके आप हमें एविडेंस दो कि यह अंदर कहानी है क्यान वापी मॉस्क और यह जो काशी मिश्वनात की साजी स्टोरी यह है और पर एक आप यहां यह बताना जरूरी इंडिया में एक आया था नाइंटी नाइंटी वन में जो कुशन तब थी वही कुशन रहेगी वह कुशन युनियारमसली चेंज नहीं होगी जबकि एक कमिशन आया था उसने ऐसे फखर भाई 44,000 फुर्टी फोर थाउजंड जगाए इडेंट्वाइक की है उनको चिन्नित किया गया था गूर्मेंट का कमिशन था जिसने यह ब सब्सक्राइब कर देनी है यह अगर आप इस फोटो को थोड़ा बढ़ा करें आप इसको शोलो पर कर देता हूं मंदिर के पिलर मंदिर के नकाशिक कारवाई दिखाई देगी जी बिलकुन ठीक है ना तो इसी के उपर मजजिद का कुम्बत लगाया था उर्ण सिर्फ ने यह किया था दन इसी के सामने काशिक विश्वनात मंदिर है पांच फिट की दूरी है कि कॉंपलेक्स सेम है बाइद एक ही कॉंपलेक्स में अगर आप देखेंगे तो मथरा में भी यही मिलेगा आप दिखा रहे हैं इस पूरे की वीडियोग्राफियों की अंदर बहार इंक्लूद तैकाना इसके अंदर क्या है उसके बाद जो भी कोट का फैसला होगा जैसे भी हो चलेगा पर एक मैं आपको टेक्निकल बाहन बता हूं इसमें जब तक वो नाइंटी नाइंटी वन का एक्ट है तो इस मजजिद को मंदिर में कनवर्ट नहीं कर सकते हैं यह मजजिद मजजिद ही र जाती है कि माता की रसो ही वहाँ है जिसको शंगार हो रही है कि आपको उसकी पर्मिशन दी जाएगी या तो वह एक्ट रिपील हो अब दिक्कत क्या फगरभाई जो मुझे दिख रहा कि अगर यह चीज नहीं है या कोई consensus नहीं होता कि कहीं यह चीज बढ़के हर चीगा प होता गया तो यह बहुर बड़ा मसला बन सकता है अब देखें पॉलिटिशन है पॉलिटिशनों का फुल्टिकल इंट्रेस्ट भी होता है हर इंट्रेस्ट होता है तो अब हमें इस चीज को हमें अभी जरूरत एक ट्रस्ट का माहौल बनाने की और चीजों को सैटल करने की रादा दर चीजों को ऐसे कोन लेंगी यह मेरा परसनल अपिनियन इसको जी अच्छा एक चीज और भी है मैं कुछ दिन पहले पढ़ रहा था कि ताजमहल के ओपर भी किसी ने गालबन प्रटिशन डाला हुआ है कि इस तर इदर कोई गालबन मौर्थियां पढ़ी है या को इस एप्लिकेशन को तो आई तिंक सो खारच किया गया उसको डिस्मिस किया गया लेकिन क्या वज़ा है कि लोगों को लगता है कि इस किसम की चीज़े एक हो सकते मतला बहुत सारी चीज़े जो आप जिस तरह इदर